आज बेहद यूनिक रेसिपी बनाएंगे चिकन की दोस्तों, देख सकते हो। बेहद आसान और सरल तरीके से जो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन मसाला। तो सबसे पहले हम रेफली प्याज की कटिंग कर लेते हैं दोस्तों। देख सकते हो दो किलो हमारा चिकन है तो एक किलो प्याज काटेंगे, रेफली बारीक जूलियन करेंगे। स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे पूरा रेसिपी, पूरा ब्लॉग Raj bora khazana। दो किलो चिकन है, उसको अच्छे से वॉश कर लेते हैं। देख सकते हो पानी में डाल दिया है, इसमें हल्का सा नमक डाला हमने ताकि चिकन अच्छे से साफ़ हो जाए, जितने भी बैक्टीरिया वो ख़त्म हो जाए दोस्तों। ये देख सकते हो फ्रेश चिकन है, इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको छान लेते हैं। उसके बाद आपको दिखाते हैं पूरा स्टेप, पूरा रेसिपी। देख सकते हो दो किलो मसाला चिकन बनाएंगे आज का बेहद सिंपल और सबसे आसान तरीका आपको बताएंगे। कढ़ाई में बनाएंगे दम मसाला चिकन दोस्तों, देख सकते हो। तो चलिए अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं Raj Bora। सबसे पहले तो आग जला लेते हैं। देखिए बहुत कठिनाई होती है आग जलाने में, सबसे कठिन कार्य है दोस्तों। ये देखिए हमने चिकन के <clears throat> लकड़ियाँ तोड़ ली है और अब कढ़ाई में बनाएंगे। देखिए पहले तो ढांचा बना लेते हैं कढ़ाई को रखने के लिए, देख सकते हो। और आग हमारी बहुत अच्छी जल चुकी है, देख सकते हो बहुत शानदार आग जला दी गई है। और ये हमारा मसाला हम ले चलते हैं अपनी रसोई में दोस्तों, बिल्कुल एथेंटिक रेसिपी है तो चूल्हे में बनेगा और हमारी कढ़ैया चलेगी चूल्हे में दोस्तों। ये देख सकते हो आग हमारी जल रही है, तो कढ़ाई हमने चढ़ाएंगे इसमें और उसमें डालेंगे सरसों का ऑयल। सरसों का ऑयल डालेंगे 300 सौ एम एल दोस्तों। ये देख सकते हो आग बिल्कुल अच्छी जल चुकी है, आपको दिखा देते हैं। और ये मसाला इंक्लूड है, खड़ा मसाला, मिर्ची, लहसुन और ढेर सारा प्याज। तो ये चढ़ चुका है और ये नज़ारा दिखा देते हैं। पुनेठा पेट्रोल पंप के ठीक सामने हमारा Raj bora khazana है। तो दो किलो चिकन बनाएंगे मसाला। ये देख सकते हो सबसे पहले खड़ा मसाला, मिर्ची और लहसुन डाल दिया हमने। उसको अच्छे से ब्राउन करना है जब तक कि इसमें कलर ना आ जाए दोस्तों। ये देख सकते हो कलची से चलाते रहें जब तक आपका मसाले ब्राउन ना हो जाए। उसके बाद इसमें प्याज डालना है एक किलो रैफली। ये देख सकते हो एक किलो प्याज है तो उसको अच्छे से ब्राउन करना है ताकि नीचे ना लगे। इसको चलाते रहना, प्याज बराबर पकता रहे दोस्तों। ये देख सकते हो बिल्कुल एथेंटिक रेसिपी है आपके लिए लाए हैं और बहुत सिंपल आसान तरीका है चिकन मसाला बनाने का, जो आज तक का सबसे आसान तरीका है, हम उसको बता रहे हैं आपको। और रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप वीडियो के माध्यम से और हमारी वॉइस के माध्यम से दिखा रहे हैं और समझा रहे हैं दोस्तों। ये देखिए आज जो शेयर करेंगे चिकन मसाला सिंपल और आसान तरीका।
ये देख सकते हो आग फूक दी गई है, आग जल रही है। और ये देख लो हमारा प्याज भी कलर देने लग गया और इसमें <clears throat> चिकन डालेंगे दो किलो और टमाटर की प्यूरी बना रखी है। ये देख सकते हो दो किलो चिकन है हमारा। तो स्लो फायर में दम लगाएंगे दोस्तों। ये देख सकते हो दो किलो चिकन है, इसको अच्छे से रेफली पलटे से कलची से चलाना है। और आप इसी तरीके से आप घर में भी बना सकते हो दोस्तों, बिल्कुल सिंपल और आसान तरीका है। ये देख लीजिए चिकन के हर पीस में जान आएगी। इसको बाल बाल कलची से ऊपर नीचे करते ले। अब तीन डालेंगे चिकन मसाले के पैकेट। दो किलो चिकन है तो चार पैकेट डालेंगे, एक डालेंगे हम लास्ट में जब हमारी ग्रेवी तैयार होगी। अब इसके बाद हल्दी, ये देख सकते हो हल्दी डाल दी, मिर्ची डाल दी, धनिया, जीरा पाउडर और उसके बाद नमक शमक। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें, आप जिस हिसाब से खाते हो दोस्तों। ये देख सकते हो आप मसाले को अच्छे से भूनना है प्याज के साथ, देख सकते हो। और टमाटर प्यूरी डालेंगे हम सबसे लास्ट में दोस्तों। पहले तो प्याज और चिकन और मसाले को अच्छे से लपेट लेना है, अच्छे से ब्राउनेस करना है ताकि जो प्याज का फ्लेवर है और जायका पूरे चिकन के अंदर आए। उसके बाद देख सकते हो हमने टमाटर प्यूरी डाल दिया, ये देख सकते हो। और पानी आप अपने हिसाब से डालें, गर्म पानी डालोगे तो बहुत अच्छा स्वाद और जायका आएगा, देख सकते हो। आप इसमें हरे धनिए और अदरक की भी गार्निशिंग कर सकते हो दोस्तों। ये देख सकते हो बहुत ही जायकेदार हमारा खुशबूदार चिकन मसाला आज तैयार कर रहे हैं। ये देख सकते हो बहुत ही शानदार रेसिपी है, एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करेगा और राज बोरा के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेगा और बेल आइकन दबाए ताकि जो हमारी आगे की रेसिपी है आप तक पहुंच सके दोस्तों। देख सकते हो शानदार रेसिपी के लिए राज बोरा के चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब इसमें लगाएंगे हम ढकना, तो दम लगा के पकाएंगे स्लो फायर में। देख सकते हो आग का क्या मध्यम आंच जली हुई है, स्लो फायर में बहुत ज़बरदस्त चिकन पकेगा आज का। तो चिकन मसाला बहुत शानदार और लजीज रहेगा दोस्तों। ये देख सकते हो इसको अच्छे से पकाना है दो घंटे तक कढ़ाई में दोस्तों। देख सकते हो बहुत सिंपल और आसान तरीका। आप देख सकते हो चिकन ने अपना कलर और रंग छोड़ दिया, देख सकते हो हर पीस में होगा स्वाद का धमाका होने वाला। दोस्तों आज तो बहुत ही जानदार चिकन बना दिया, बहुत सिंपल और आसान तरीके से हमने चिकन मसाला तैयार कर दिया। और सब ये ऑर्डर जो है हमारा पैकिंग का ऑर्डर है दोस्तों, तो इसको पैक कर देते हैं। इसी के साथ राज बोरा का आपको नमस्कार, धन्यवाद।